हेलो दोस्तों दोस्तों पौरुषपुर का सीज़न टू मैंने अभी अभी देख कर ख़त्म किया अल्ट एप्लीकेशन पे। टोटल यहाँ पर पाँच एपिसोड हैं और सभी एपिसोड्स की लेंथ लगभग आधा आधा घंटा है। एंड let me tell दोस्तों यार मुझे समझ नहीं आ रहा कि इस शो को बनाया क्यों गया, कौन है वो महान हस्ती जिसके दिमाग से ये आइडिया निकल के आया। मैं उसे मिलना चाहता हूँ एक बार, मैं पूछना चाहता हूँ कि भाई क्या खा के तू सोता है, तूने क्या सोच कर इस शो को लिखा, कहाँ से तेरे अंदर से ये आइडिया निकल के आया, मतलब तू है कौन, तू इंसान की पैदाइश है या कौन है तू, मुझे समझ नहीं आ रहा। मैं पूछना चाहता हूँ कि वो कौन है, क्यों है वो, जिसने भी इसको लिखा वो क्यों है, वो इस दुनिया में ही क्यों है, वो कहीं और क्यों नहीं चला जाता। मतलब इस शो में गंदगी के अलावा भाई कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, गंदगी के अलावा कुछ भी नहीं है। शर्लिन चोपड़ा को यहाँ पर कास्ट किया गया है एंड भाई उसकी हिस्ट्री जो हमको पता ही है, मतलब अगर आपको पता ना हो तो मैं आपको बता दूं कि शर्लिन चोपड़ा पहली ऐसी इंडियन महिला है जिसने प्लेबॉय मैगजीन के लिए जुलाई 2012 में फुली न्यूड फोटोशूट करवाया था। तो वही यहाँ पे भी वो कर रही है, उसने कस के तबीयत से सब कुछ खुल खुल के दिखाया है, सब कुछ उसने कायदे से यहाँ पर दिखाया है एंड वो हर बार एक नया आदमी बदलती है। गंदगी तो यहाँ पे है ही, मतलब हर बार एक नया बंदा उसके पास आता है एंड वो चला जाता है, आगे चला जाता है एंड वही यहाँ पे चल रहा है वो, मतलब यार खुल के सब कुछ गंदगी यहाँ पर दिखाई हुई है इस शो में। मतलब उस तरीके से नहीं कि मतलब पॉन बन जाए, लेकिन उस तरीके से कि छुपा भी रहे और दिखाई भी पड़ जाए। तो मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि इस शो को बनाने की ज़रूरत क्या थी। एंड एक चीज़ यहाँ पर ये है कि अगर आपने सीज़न वन नहीं देखा तो ठीक है, अच्छी बात है, नहीं देखा है आप डायरेक्टली सीज़न टू को भी देख सकते हैं, क्योंकि अलग अलग कहानी है इन दोनों शोज़ की। एंड यहाँ पर पांच एपिसोड थे, यहाँ पर फिलहाल के लिए इसको कंक्लूड किया गया है, लेकिन अंत में एक एक ट्विस्ट छोड़ दिया, कुछ एक दो दरवाजे खुले छोड़ दिया। एंड यार मतलब यहाँ पर एक तो एक्टिंग इन किरदारों की, इन एक्टर्स की, एंड राइटिंग इस शो की, इसका कॉन्सेप्ट, इसकी कहानी, मतलब कहानी तो है ही नहीं, जो कॉन्सेप्ट है वो बस गंदगी है, गंदगी गंदगी यहाँ पर चलती रहती है। एंड जो सबसे इरिटेटिंग कैरेक्टर यहाँ पर है वो है विचित्र सेन का। वो एक्टर का नाम है दीपक काजिर केजरीवाल। वो जो ओल्ड है, मतलब बुजुर्ग एक्टर है कोई, उनको हमने पहले भी कई दफ़ा देखा हुआ है। एंड यहाँ पर वो इरिटेटिंग कैरेक्टर है, वो बहुत ज़्यादा गंदी एक्टिंग है, मतलब उनकी तो क्या है, सभी की बहुत ज़्यादा गंदी एक्टिंग है। शर्लिन चोपड़ा को तो भाई स्क्रीन पर देखा नहीं जाता। एंड वही हाल यहाँ पर है दीपक काजिर का, उनको स्क्रीन पर देखा ही नहीं जाता। एंड यार एक से बढ़ के एक इरिटेटिंग एक्टिंग करते हुए यहाँ पर नजर आए हैं। शो की जो राइटिंग है महाघटिया, महापकाऊ, महाबकवास, महाबोगस, महा इरिटेटिंग इसकी राइटिंग। एंड उतना ही घटिया कॉन्सेप्ट है, उतना ही घटिया ट्रीटमेंट है, उतना ही घटिया पोटेंशियल, उतना ही घटिया ड्रामा है, उतना ही घटिया मसाला है। एंड गंदगी के अलावा भाई यहाँ पे कुछ भी नहीं है, कहानी के नाम पर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कहाँ से बताऊँ आपको एंड क्या बताऊँ। यहाँ पर राजा है, उसकी तीन रानियाँ हैं एंड तीनों रानियाँ वो राजा देखता रहता है एंड वो उनके उन रानियों के पास कोई और आता है एंड वो आधा काम करता है एंड उसके बाद रहा बचा ये राजा करता है। एंड यही चल रहा है। एंड उन तीनों रानियों का अफेयर चल रहा है। एंड तीन में से कोई एक गर्भवती हो जाती है, जो गर्भवती होगी वो महारानी बनेगी। एंड वो राजा कहता है कि भाई मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैंने कुछ किया नहीं तो ये गर्भवती कैसे हो गई, ये चल रहा था यहाँ पर। एंड वो वो सवाल करता है, वो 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 सवाल उठाता है कि भाई हम मुझको पता करना है कि ये किसने किया, कैसे हुआ ये सब। एंड वो सब हुआ है। एंड होते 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 समझ नहीं आ रहा कि कहाँ जा रहा है, किस दिशा में जा रहा है। एंड उसके बाद एक भविष्यवाणी के बारे में पता चला कि 18 साल पहले एक भविष्यवाणी हुई थी इस राजा की जो बेटी होने वाली होगी, मतलब जो बेटी हुई थी 18 साल पहले, मतलब बेटी होने वाली थी 18 साल की जब वो बेटी हो जाएगी तो राजा की शादी होगी उसकी अपनी बेटी से, एंड उसकी बेटी जाके राजकुमारी की बजाय महारानी बन जाएगी, मतलब वो लड़की अपनी ही माँ की सौतन बन जाएगी एक तरीके से। ये चल रहा है यहाँ पर। इसलिए मैंने कहा था कि मैं पूछना चाहता हूँ, मैं जानना चाहता हूँ कि वो कौन सी महान हस्ती है जिसने ये इसको लिखा है, जिसके दिमाग से ये आइडिया निकल के आया। मैं मैं जानना चाहता हूँ। वो इंडिया, वो इस दुनिया का तो हो ही नहीं सकता, वो कहीं और से प्रकट हुआ होगा, मुझे ऐसा लगता है। वो वो एक आम आदमी की तरफ उसका जन्म नहीं हुआ होगा, वो प्रकट हुआ होगा कहीं से। मतलब ये लिख के रखा है, ये भेलपूरी बना के रखी है यहाँ पर। तो मतलब मैं क्या ही कहूँ, कितना ज़्यादा गंदा बोलूँ। एंड गंदगी तो यहाँ पे भरपूर है ही। वो बुड्ढा लगा पड़ा है अपनी पोती की उम्र की लड़की के साथ, वो लगा पड़ा है। एंड वो ये सब चल रहा था लास्ट एपिसोड में यहाँ पर। तो भाई मतलब मेरे दिमाग का दही हो गया। ज़रा भी इंटरेस्टिंग नहीं, ज़रा भी इंगेजिंग नहीं, ज़रा भी कुछ भी ऐसा नहीं जो अच्छा कहा जा सके। ना एक्टिंग, ना राइटिंग, ना कहानी, ना पोटेंशियल, ना कोई ड्रामा, ना बीजीएम, ना बीएफएक्स, कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके बारे में अच्छा कहा जा सके। तो वही ये है, ये तो of course zero star out of five, zero double zero, Aryabhatta का जीरो। तो ये है भाई। एंड गंदगी चाहिए तो देख लो, बाकी अच्छा चाहिए कुछ तो भाई मत देखो। एंड जिनको गंदगी देखनी होगी वो गूगल पे सीधा सीधा जाएगा, इस, इस कचरे को नहीं देखेगा, क्यों देखेगा कोई। तो भाई ये है। बाकी शर्लिन चोपड़ा ने तो जो गंदगी यहाँ पर दिखाई है, मतलब भाई वही दिखाई पड़ रही थी इस पूरे शो में। मतलब मैं मैं ये शब्द भी लेके नहीं आना चाहता अपनी ज़ुबान पे। तो भाई ये है ज़ीरो आउट ऑफ फाइव। आपने देखा है ये गंदगी, ये गंदगी आपने देखी है, लिख के बताना आप लोगों का इस गंदगी पर क्या टेक है। एंड मैं चाहूँगा कि इस शो को ख़त्म कर दिया जाए। हाँ एक चीज़ और है, ALT Balaji एप्लीकेशन पे जो मुझे कुछ अच्छा लगा वो वही था, बोफ डेड और अलाइव, जो राजकुमार राव का वो जो शो था, सिर्फ वही अच्छा था इस पूरे एप्लीकेशन पे। एंड यहाँ पे कुछ भी अच्छा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ ये एकता कपूर का ये जो एप्लीकेशन है ये गंदगी लेके आता है एंड लेके आता रहेगा। एंड कहीं ना कहीं इसका सीजन टू भी आएगा, क्योंकि लोगों को गंदगी पसंद आती है। ये इंडियंस हैं, ये नहीं मानेंगे, इस गंदगी को देखेंगे। एंड इसके बाद सीज़न थ्री भी आएगा, तो हम जैसे लोग हैं उनको review करना पड़ेगा इसके इसके सीज़न थ्री का भी। तो अपना टेक भाई लिख के बताना। एंड मैं क्या कहूँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब सब्सक्राइब भी करना चैनल को वीडियो। एंड ऑफकोर्स अब प्लीज़ मत पूछना कि फैमिली के साथ देख सकते हैं कि नहीं देख सकते हैं, मैंने डिटेल में बता दिया। And this is NiteshAnand signing up, thank you and good night, have a nice sweet dreams. आपकी रात शुभ हो, शुभ रात्रि, thank you.